सची महबबत करने वाले इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों आज की जो वीडियो में लेकर क्या हूँ बहुत ही मज़ेदार वीडियो है क्योंकि आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि लड़की कैसे पटा जाती है दोस्तों अगर आप भी किसी लड़की को परपोच करना चाहते हैं या उसे पटाना चाहते हैं या उसे अपना बनना चाहते हैं तो आज मैं आपको तीन गुरु मंत्र लेकर के आया हूँ जिनकी सहाथा से आप लड़की को पटा सकते हैं यह कोई मंत्र नहीं है केवल यह तीन छोटे से स्टेप हैं जिसनको आपको फालो करना है तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं वीडियो सुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पिलीज सब्सक्राइब कर लिजिएगा और साथ ही साथ वेल होती है तो आप सोच रहे हैं कि इस लड़की को कैसे सट करें कैसे परपोज मारें तो इसके लिए दोस्तों आप आपको एटमोस फियर क्रेट करना पड़ेगा महूल बनाना पड़ेगा महूल ऐसा बना दो कि बंदी आपके पीछे खुद पढ़ जाए ऐसी situation create कर दो कि उसको लगे कि यार ये बंदा कब मुझे से बात करेगा कब मुझे से बोलेगा इतनी दिन हो गए मुझे से बात क्यों नहीं कर रहा है और आपको महौल बनाना कैसे है ये जान लेते हैं महौल जो होता है आपकी बाते ही बना सकती है जैसे क्योंकि भाई बाते जो होती है न बहुत ही बातों से बहुत ही प्रभाव पड़ता है क्योंकि दोस्तों देखो अगर आपको बात करना आ गया तो लड़की क्या यार पड़ोस की भावी भी सेट हो जाएगी तो दोस्तो किसी भी लड़की को अगर आप पटाना चाहते हो तो महोल भी बनाना पड़ेगा और सिचुएशन भी बनाना पड़ेगा महोल आपकी दिल्चस्प बाते और सिचुएशन आपको बनाना है हाँ एक बात और आप लोग क्या करते हो लड़कियों को परपोज मारने लगते हो यार जब दोस्त बनकर ही सारा काम हो जा रहा है तो परपोज मानने की क्या जुरोत है जब आप लोग परपोज मारते हो तो लड़किया फ्रेंट जोन कर देती हैं और किसी भी बंदी को अगर सेट करना है तो एक अन्जान लड़की को सेट करो यार वो तो सेट कराई ही है आप लोग बोलोगे कि एक अन्जान बंदी को कैसे सेट करें तो उसके लिए कई तरीके हैं जैसे नमबर एक, उसे आइक उन्टेक्ट करो उसे अपना आइक उन्टेक्ट मिलाओ नमबर दूसरा, उसे महोल में jam महोल बनाना कैसे है जैसे आप college में हो तो college की महोल में आप ढखल जाओ आप bank में हो तो बैंग के महोल से ढल जाओ आप स्कूल में हो तो स्कूल की तरह यानि कि जिस तरह उसको देखो अगर बस अड़े पे हो तो बस स्टेंड पे हो तो बस स्टेंड पे जाओ उसे बोलो कि एक्स्क्यूमी आप इतन नमबर की बस कितने बज़ाती है या आप कुछ भी उससे पूछ सकते हो यार आप वो मना नहीं करेगी क्योंकि यार आजकल सभी लोग इतना तो बता ही देगी यार वो और हाँ सबसे बड़ी यहां मुद्दे की बात यह है कि उसका नमबर कैसे ले हम एक चीज़ आप को करना है आप अपना नमबर उससे कभी नहीं देना है क्योंकि अगर आप अपना नमबर उसको दे देते हैं तो 80% चांस होता है कि लड़किया आपको कॉल नहीं करती हैं क्यों नहीं करती हैं क्योंकि यार उनके अंदर इगो आ जाता है बहुत सी प्रोबलम हो जाती है जिनकी करना वो आपको call नहीं कर पाती हैं तो ऐसा नहीं करना है आपको number अपना नहीं देना उनसे खुद number मागना है number मागना कैसे है जब वो लड़की आप से eye contact मिला रही है और smile कर रही है यानि कि आपके लिए उसके अंदर कुछ feelings हैं जिनके वज़ा से आपको number दे देगी अगला step है हमारा set yourself according to the girl भाई आजकल की जो लड़की हैं न उन्हीं लड़कों से set होती हैं जो लड़के अपने आपको उनके महोल में हर प्रकार से अर्जश कर लें लेकिन लेकिन ये तब तक करना है जब तक की लड़की set नहीं हो जाती है अगर लड़की set हो जाती है तो उसको अपने हिसाब से अर्जश करवाना है अगला point है हमारा add qualities inside you who girls like it भाई ये step जो है न इसमें क्या करना है कि अपने अंदर quality लाओ और वो quality क्या है number 1 patience और number दूसरा confidence तो confidence क्या होता है confidence वो आत्मविश्वास है जिसके जरी हम लोग किसी भी काय को मुश्किल से मुश्किल कार को करने में हम लोग हा कर देते हैं उसी हम confidence कहते हैं confidence के बारे मैंने एक वीडियो बना रखी है जो description में देऊ दूँगा वहाँ जाके आप इस वीडियो को देख सकते हैं I have कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगी तो like करें, share करें, subscribe करें और share करें और आपको किस तरह की वीडियो पसंद है आप हमें comment में अपनी राज दें, हम उस प्रकार की वीडियो आप तक जरूर पहुचाएंगे, okay, thanks, tata, bye bye, take care